मित्रों, धन प्राप्ति के ओर इशारा करने वाले कुछ सपने को आज आपको हम बताते हैं। तो मित्रों, आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन ज़रूर दबाइए ताकि जब मैं कोई वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। मित्रों, जब हम कोई स्वप्न देखते हैं और जब हमारी आंखें खुलती है तो हम स्वप्न फल जानने के लिए बेचैन हो जाते हैं कि मैंने जो सपना देखा है उसका क्या फल होगा, शुभ होगा या अशुभ होगा। तो सपने में सफ़ेद कमल का फूल देखना, अगर सपने में आपको सफ़ेद कमल का फूल दिखाई देता है तो ये बहुत ही शुभ माना जाता है, क्योंकि कमल का फूल माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय है। सपने में कमल का दिखना इस बात का संकेत है कि आपको आने वाले समय में बहुत धन मिल, मिलने वाला है। सपने में हाथी देखना, सपने में हाथी को का देखना बहुत ही शुभ माना जाता है। इसलिए हाथी अगर हम रख नहीं सकते हैं तो हाथी की मूर्ति रखने की सलाह दी जाती है। सपने में हाथी देखने का मतलब है कि आपको बहुत सारा धन मिलने वाला है। साथ ही सपने में हाथी देखना आपके मान सम्मान में भी बढ़ोतरी कराने वाली सपना है। सपने में फलों से लदा वृक्ष देखना, अगर सपने में आप फल से लदा हुआ वृक्ष देखते हैं तो इस सपने का यही अर्थ होता है कि आप जल्द ही बहुत अमीर होने वाले हैं। अगर कोई व्यापार करने वाला ये सपना देखता है तो उसे और ज़्यादा लाभ मिलने की संभावना है। सपने में महल देखना, सपने में किसी महल को देखना भी बहुत शुभ माना जाता है, बहुत शुभ सपना होता है। महल का सपना देखने का मतलब है कि आपको जल्द ही कहीं ना कहीं से धन प्राप्त होने वाला है। और यह सपना, सपने में महल देखना यह भी संकेत देता है कि आने वाले दिनों में आपकी आर्थिक तंगी जो है वो समाप्त हो जाएगी।